आप देख रहे हैं amaze now. Ganga, Jamuna, Rapti और गोमती के तटवर्ती इलाकों से खबरें आप तक। Chhapadia diabetes and thyroid centre, Chhapadia hospital, Betiahata, Gorakhpur. Doctor Ankit Chhapadia, diabetologist, fellowship in diabetes from Royal College of Physicians, London and thyroid specialist द्वारा थायराइड के सभी तरह के इलाज और जांच उपलब्ध। डायबिटीज और उसके कॉम्प्लिकेशंस की जांच, इलाज की सुविधाएं उपलब्ध। न्यूरोपैथी की जांच, retinopathy, H B A one C, lipid profile, thyroid function test, hormone related सभी जांचें होती हैं। डाइटिशियंस और वेट मैनेजमेंट की सुविधा उपलब्ध। संपर्क करें Chhapadia diabetes and thyroid centre, Chhapadia hospital, Betiahata, Gorakhpur. Mobile number eight four zero nine nine six seven seven three eight और zero five five one seven nine six zero one three zero.
नमस्कार, सत्य घटना के आज के अंक के साथ मैं हूं प्रियंका। शुरुआत करते हैं आज की मुख्य घटनाओं से।
यूपी में योगी टू सरकार का पहला विधानसभा बजट पेश। चार जून को अपना शताब्दी वर्ष मना रहा है गीता प्रेस परिवार। एक बार फिर gorakhpur में वाहन स्वामियों को बिना हेलमेट पहने नहीं मिलेगा पेट्रोल। मंदिर, मस्जिद, गिरजाघरों में लगने वाले ध्वनि विस्तारक यंत्र का मानक तय करने सहित तमाम मांगों को लेकर समाजवादी पार्टी ने जिलाधिकारी को सौंपा ज्ञापन। बाउंड्री गिराकर दूसरे की जमीन पर कब्जा करने वाला भू माफिया जे सी बी मशीन के साथ गिरफ्तार।
अब सत्य घटना विस्तार। यूपी में योगी टू सरकार का पहला बजट विधानसभा में पेश किया गया। वित्त मंत्री सुरेश खन्ना ने छह लाख पंद्रह हजार पाँच सौ अट्ठारह करोड़ संतानवे लाख रुपए का बजट पेश किया। इस बजट में पाँच साल में चार लाख नौकरियां देने का लक्ष्य है। साथ ही माध्यमिक शिक्षा में सात हजार पाँच सौ चालीस पदों पर भर्ती की जाएगी। मेडिकल कॉलेजों में दस हजार पद भरे जाएंगे। पंद्रह हजार सोलर पंपों की स्थापना कराई जाएगी। वहीं gorakhpur के लिए भी बड़ी सौगात मिली है। बजट में जहां मेट्रो के लिए बजट मिला है, वहीं चिड़ियाघर को भी ध्यान में रखा गया है। लोगों ने बजट की सराहना की।
देखिए, इस बार की बीजेपी सरकार ने जो भी बजट पेश किए हैं वो जन कल्याणकारी हैं। और देखा जाए यहाँ पर तो gorakhpur के लिए भी बहुत बेहतर है और बनारस में भी एक जो है कि पर्यटन स्थल के लिए भी बजट दी हुई है। यहाँ gorakhpur में चिड़ियाघर के लिए भी है और स्वास्थ्य सेवाओं में भी दस हज़ार लगभग वैकेंसियों को भरने के लिए काम किया जा रहा है, उन्होंने पेश किया है। और साथ ही साथ अरबी और फारसी जो मदरसे हैं उसमें भी बेहतर काम करने के लिए और छात्रवृत्ति देने के लिए भी किए बजट पेश किए गए हैं।
हमारे gorakhpur के लिए तो खास बनता ही है, क्योंकि चिड़ियाघर और अन्य जो भी काम हो रहे हैं वो बेहतर हो रहे हैं और बेहतर दिशा की तरफ अग्रसर हो रहे हैं, तो ठीक ठाक है, सकारात्मक है और और भविष्य में और बेहतर हो सकते हैं।
धार्मिक किताबों को लेकर पूरे विश्व में अपना नाम बना चुका gorakhpur का गीता प्रेस चार जून को और खास होने जा रहा है। एक तरफ जहां गीता प्रेस अपना शताब्दी वर्ष मना रहा है, वहीं चार जून को महामहिम राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के आगमन को लेकर गीता प्रेस परिवार में उत्साह है। गीता प्रेस के ट्रस्टी के मुताबिक राष्ट्रपति महोदय के आगमन को लेकर जिला प्रशासन की तैयारी के साथ ही गीता प्रेस में भी तैयारियां जोरों पर हैं।
के लोग बहुत ही प्रफुल्लित हैं और उनके आगमन की प्रतीक्षा कर रहे हैं एवं उनके आगमन के लिए जो भी तैयारियां हैं, जो शासन हमको निर्दिष्ट कर रहा है एवं हमारे अंतर्गत जो तैयारियां हैं उसका हम लोग बहुत उत्साह से आगे बढ़ रहे हैं, तैयारियां कर रहे हैं।
सुरक्षा के मद्देनजर gorakhpur की पुलिस ने एक पहल की है। एस पी सिटी कृष्ण कुमार बिश्नोई ने सभी पेट्रोल पंप मालिकों को निर्देश दिया है कि बगैर हेलमेट के पेट्रोल पंप में तेल भराने आने वाले उपभोक्ताओं को पेट्रोल ना दिया जाए। इस आदेश के बाद पेट्रोल पंप कर्मियों ने बगैर हेलमेट के पेट्रोल देना बंद कर दिया है। वहीं लोगों ने भी इसे बेहतर पहल माना है।
दिया जा रहा है सर जी। और डब्बा में एस पी सिटी साहब है।
तेल भी नहीं मिल रहा है, हर हर चौराहे पे चालान कट रहा है, तो इसके लिए तो सबसे बड़ी बात तो अपनी सुरक्षा है।
मंदिर, मस्जिद, गिरजाघरों में लगने वाले ध्वनि विस्तारक यंत्र का मानक तय करने सहित अन्य मांगों को लेकर गुरुवार को समाजवादी पार्टी के एक प्रतिनिधिमंडल ने gorakhpur के जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपा। उनका आरोप है कि सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन के अनुरूप जिला प्रशासन की अनुमति के बाद भी स्थानीय पुलिस द्वारा परेशान किया जा रहा है। इस संबंध में सपा के जिलाध्यक्ष अवधेश यादव ने कहा कि इस पर एक गाइडलाइन जारी किया जाए जिससे सभी को सुविधा मिल सके।
चाहे मंदिर हो, चाहे मस्जिद हो, चाहे गिरजाघर हो, उसके ऊपर जो ध्वनि विस्तारक यंत्र लगे हुए हैं उनको लेके तमाम प्रकार की भ्रांतियां फैली हुई हैं। तो हम लोग यही प्रशासन से उम्मीद किए कि एक स्पष्ट दिशा निर्देश जारी हो जाए, उसके आधार पर जो भी सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन है या शासन की मंशा, उनके रूप सब लोग पालन करेंगे। दूसरा, अभी कल रात में एक हत्या जंगा थाना क्षेत्र में हो गई, उसमें निष्पक्ष जांच करा करके जो भी दोषी हैं उनको तत्काल गिरफ्तारी की मांग समाजवादी पार्टी के लोगों ने किया।
हर साल की तरह इस साल भी हजरत मुबारक खान शहीद बाबा का सालाना उर्स और मेला अट्ठाईस, उनतीस और तीस मई को मनाया जाएगा। इस बात की जानकारी दरगाह कमेटी के अध्यक्ष इकरार अहमद ने दी। उन्होंने कहा कि उर्स में पूर्वांचल व दूर दराज के जिलों से बड़ी संख्या में जायरीन मज़ार शरीफ का दर्शन करने gorakhpur आते हैं, जिनके लिए मुकम्मल व्यवस्था की गई है। उन्होंने बताया कि अट्ठाईस मई की रात में एशा की नमाज के बाद जलसाए ईद मिलादुन्नबी तथा जलसाए दस्तारबंदी का प्रोग्राम रखा गया है।
आपके चैनल के माध्यम से तमाम देशवासियों को मुबारकबाद दरगाह हज़रत मुबारक खान शहीद रहमतुल्लाह अलैह के उर्स। इस बार चांद चांद की छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस ये मुकर्रर तारीख है शव्वाल के महीने की। अंग्रेजी तारीख चूँकि बदला करती है तो इस बार अट्ठाईस, उनतीस, तीस मई पाई गई। अट्ठाईस तारीख को जलसा ईद मिलादुन नबी का प्रोग्राम है, उनतीस तारीख को कव्वाली का प्रोग्राम है और रवायती प्रोग्राम है, तीस तारीख को कव्वाली का प्रोग्राम है और रवायती प्रोग्राम है। इस तरीके से अपना प्रोग्राम चलता रहेगा। दूर दराज से काफ़ी लोग आएंगे, चूँकि दो साल से जो है उर्स नहीं हुआ कोरोना काल की वजह से, इस बार मनाया जा रहा है तो पंजाब, बिहार, बंगाल हर जहाँ से ज़ायरीन आते हैं। उनके इंतज़ामात के लिए हम लोगों ने पूरी भरपूर कोशिश कर रखी है कि उनके नहाने, रहने, खाने पीने के जो भी हो सका है हम सब ने तैयारी कर रखा है। अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत के मेहमानों के लिए हम लोग एक खिदमतगुज़ार बन करके उनकी खिदमत करने के लिए तैयार हैं।
gorakhpur की कैंट पुलिस ने जे सी बी के साथ एक अभियुक्त को गिरफ्तार किया है। बताया जा रहा है कि गिरफ्तार अजीत पासवान ने उन्नीस मई की देर रात अपने साथियों संग मिलकर कूड़ाघाट इलाके में मिठाई लाल की जमीन की बाउंड्री गिराकर उस पर कब्जा करने का प्रयास किया था, जिस संबंध में कैंट थाने में मुकदमा दर्ज कराया गया था। पुलिस तभी से इसकी तलाश कर रही थी। अब लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, शेष खबरें ब्रेक के बाद।
Ashmita hospital multi speciality centre, Geeta Vatika road, gorakhpur. प्रसूति स्त्री इनफर्टिलिटी रोग विभाग, नवजात शिशु बाल रोग विभाग, हड्डी एवं जोड़ रोग विभाग, जनरल एवं लैप्रोस्कोपी सर्जरी विभाग, गंभीर एवं अति गंभीर रोगी विभाग, विशेषज्ञ चिकित्सक द्वारा इमरजेंसी सेवा चौबीस घंटे उपलब्ध। कम खर्च में बेहतर इलाज ही हमारी पहचान है। अपॉइंटमेंट हेतु संपर्क करें nine eight three eight four six three five five five. आधुनिक सुविधाओं से सुसज्जित O T, emergency, I C U ward, N I C U ward, general और प्राइवेट वार्ड उपलब्ध। हमारा पता है अश्मिता हॉस्पिटल, पादरी बाजार चौक से पाँच सौ मीटर पश्चिम, गीता वाटिका रोड, gorakhpur.
एक बार फिर से आपका स्वागत है। चलते हैं शेष खबरों की ओर।
खबर यूपी के बलिया से है, जहां बलिया के बैरिया तहसील के रामगढ़ और दया छपरा में मंडलायुक्त आजमगढ़ विजय विश्वास पंत ने गंगा नदी पर हो रहे कटान रोधी कार्यों का निरीक्षण किया। हालांकि साइट इंचार्ज ने कहा कि पंद्रह जून से पहले सभी कार्य पूर्ण हो जाएंगे। जो भी इन कार्यों में लापरवाही बरतेगा उन पर दंडात्मक कार्रवाई होनी निश्चित है।
रोकने के लिए, जैसे इसके और इसके बीच में कहीं यहाँ से घुस जाएगी समुद्र, तो इसको हम पूरी तरह पैक कर रहे हैं बोल्डर से। ये।
लेवल के पानी से आगे बढ़ बढ़ के काम करना पड़ेगा। तो इनकी प्लानिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए। जैसे यहाँ के कॉन्ट्रैक्टर जो यहाँ के, इन्होंने तो बताया कि हम पंद्रह जून तक पूरा अपना काम ख़त्म कर देंगे, तो इनको ये समस्या नहीं आएगी अगर पंद्रह जून तक पूरा काम कर ले रहे हैं। लेकिन जो हमने पहले दो साइट्स देखी थी वहाँ पे, क्योंकि वो उनका प्लानिंग ये है कि पहले वो नीचे से करते हुए पूरा करेंगे, फिर एक लेयर ऊपर करेंगे, फिर जैसे पानी नदी बढ़ेगा तो करेंगे, तो वहाँ पे उनकी गति किसी भी समय कम नहीं पड़नी चाहिए। तो वो एक हमारे लिए क्रिटिकल फैक्टर है। और एक बीच वाला काम है जो कि बहुत स्लो हो रहा था, इस वाले काम की प्रगति से मैं संतुष्ट हूँ।
सिद्धार्थनगर की लोटन पुलिस और एस ओ जी टीम को एक शातिर चोर को पकड़ने में सफलता मिली है। आज मुखबिर की सूचना पर पुलिस ने एक व्यक्ति को धर्मौली पुलिया के पास से पकड़ा, जिसकी पहचान इंद्रकेश यादव पुत्र मानी राम के रूप में हुई है। बताते चले कि पकड़ा गया अभियुक्त नेपाल देश के थाना मझगवा के रूपनदेही नेपाल का है। अभियुक्त के पास से चोरी की तीन मोटरसाइकिल और एक keypad mobile phone, Nepali SIM व नेपाली एक सौ पाँच रुपये बरामद किया गया है। घटना का खुलासा पुलिस क्षेत्राधिकारी प्रदीप कुमार यादव ने की।
धरमौली पुलिया के पास एक वाहन चोर को गिरफ्तार किया गया, जिसका नाम इंद्रकेश यादव है। ये नेपाल राष्ट्र का रहने वाला है। इसके पास से तीन मोटरसाइकिलें बरामद हुई हैं और इसके खिलाफ मुकदमा लिख करके आवश्यक विधिक कार्रवाई की जा रही है।
संत कबीर नगर जिले के धनघटा थाना क्षेत्र संत कबीर नगर जिले के धनघटा थाना क्षेत्र के हकीमपुर गांव के रहने वाले महंत सुभाष सिंह ने डी एम कार्यालय पर पेट्रोल लेकर आत्मदाह करने पहुंच गए। उनसे बातचीत करने पर उन्होंने बताया कि धनघटा थाना अध्यक्ष विनय पाठक द्वारा जमीन प्रकरण में कार्यवाही न करने पर उन्होंने इस तरह का कदम उठाने का मन बनाया। आपको बता दें कि धनघटा थाना क्षेत्र के हकीमपुर गांव निवासी महंत सुभाष सिंह की जमीन को इनके पट्टीदारों ने ही फर्जी तरीके से बेनामा करा लिया है और बेनामी धारक ने जमीन पर कब्जा भी जमा लिया है। डी एम तक शिकायत किया, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। परेशान हाल पीड़ित महंत सुभाष सिंह ने एक बार पहले भी कलेक्ट्रेट कार्यालय पर आत्मदाह की कोशिश की थी, लेकिन पुलिस ने बचा लिया और कार्रवाई का आश्वासन दिया। लेकिन दो कार्यों में से सिर्फ एक ही कार्य हुआ और दूसरा नहीं हुआ, जिसे परेशान होकर महंत सुभाष सिंह पुनः आज पेट्रोल लेकर कलेक्ट्रेट में आत्मदाह करने पहुंच गया था। लेकिन समय रहते ही एल आई यू और मीडिया के लोगों ने सहयोग करते हुए महंत को आत्मदाह के पहले ही बचा लिया।
एस ओ बिना पाठक कि दोनों मैटर में साल्ट करवा दे रहा हूँ। तब मंदिर के मैंने छत भर भैल और उसी काम रुका हुआ था। अब वो जगदीशपुर वाले यादव वाले में कुछ नहीं हुआ। अब वो मेरे जान माल के ऊपर खतरा है दोनों से।
तो पेट्रोल लेकर के आए हुए हैं आप?
पेट्रोल देखे आज अंतिम सीमा अपनाने आया हूँ दंगटा सोनाते जो बिना पाठक के सो आया है। जब नहीं न्याय मिल रही है साहब तो क्या करेंगे। एक सन्यासी राज में हम बहुत बहुत भटक रहा हूँ। जब न न्याय नहीं मिल रही है तो इसी नाते किराया भाड़ नहीं रहे, साइकिल से चल के आया हूँ।
अब नगर निगम और डूडा द्वारा चयनित वेंडिंग जोन में ही लगेंगे पटरी व्यवसायियों के ठेले और खोमचे। इसके लिए gorakhpur के नगर निगम व जिला प्रशासन ने एक बार फिर सख्त रुख अपना लिया है। गुरुवार को सिटी मजिस्ट्रेट अभिनव रंजन व नगर निगम प्रवर्तन दल टीम के प्रभारी कर्नल सी पी सिंह ने शास्त्री चौक और अंबेडकर चौराहे पर लगने वाले ठेले खोमचे वालों से बात की और उन्हें नगर निगम व डूडा द्वारा हरिओम नगर में चिन्हित वेंडिंग जोन में ही अपनी दुकानें लगाने की बात कही। इस संबंध में सिटी मजिस्ट्रेट अभिनव रंजन ने कहा कि एक सौ पैंतीस दुकानों का आवंटन होना है, जिनमें से एक सौ उनतीस दुकानें आवंटित हो गई हैं। ये वो लोग हैं जो हरिओम नगर, अंबेडकर चौक, शास्त्री चौक पर ठेले खोमचे लगाकर पटरी पर व्यवसाय करते हैं। उन्हें यहां दुकान लगाने के लिए कहा गया है। इसका मुख्य उद्देश्य यह है कि जाम की समस्या से निजात मिल सके और इनको भी नुकसान ना हो। उन्होंने कहा कि दो और जगह वेंडिंग जोन के लिए चिन्हित किए गए हैं, वहां भी लोगों को शिफ्ट किया जाएगा। घटना के आज के अंक में बस इतना ही। तेज सटीक और ताज़ी घटनाओं को जानने के लिए जुड़े रहिए amaze now के फेसबुक पेज, यूट्यूब चैनल और वेब पोर्टल से। अब आप हमारे कार्यक्रमों को चौबीस घंटे लगातार डेन नेटवर्क के चैनल नंबर एक सौ चौवन पर देख सकते हैं। इसके साथ अनुमति दीजिए, नमस्कार।
आप देख रहे हैं amaze now. Ganga, Jamuna, Rapti और गोमती के तटवर्ती इलाकों से खबरें आप तक।